हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी उत्तराखंड करंट अफेयर 2022। आज हम इस सीरीज की चौथी क्लास इस वीडियो के माध्यम से पढ़ने वाले हैं, जिसके अंतर्गत दोस्तों पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर अप किया जाएगा। सभी प्रश्न सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम में सीधे पूछे जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। चलिएगा स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में ऋषिकेश संगीत समारोह का आयोजन किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए, सांस्कृतिक मंत्रालय। सांस्कृतिक मंत्रालय के द्वारा दोस्तों ऋषिकेश संगीत समारोह का आयोजन किया गया। सेकंड क्वेश्चन है कि 12 मई 2022 को सविता कंसवाल ने एवरेस्ट को फतेह किया, इनका संबंध उत्तराखंड के किस जनपद से है? सही आंसर है option B Uttarkashi. Friend, Savita Kanswal का संबंध उत्तरकाशी के भटवाड़ी विकास खंड के लोथरू गांव से है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि सविता कंसवाल का संबंध भटवाड़ी ब्लॉक में गांव है लोथरू गांव, तो उससे है, जिन्होंने दोस्तों 12 मई 2022 को एवरेस्ट को फतेह किया है। महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के दृष्टिकोण से। अगला प्रश्न है कि आपदा में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने के लिए ड्रोन फोर्स का गठन करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तराखंड। उत्तराखंड दोस्तों भारत का पहला राज्य है जिसने आपदा में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने के लिए ड्रोन फोर्स का गठन किया है। ये भी दोस्तों एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण प्रश्न है। वर्तमान में प्रदेश का नया स्वास्थ्य महानिदेशक किसे बनाया गया है? सही आंसर है option A doctor Shailaja Bhatt को। डॉक्टर शैलजा भट्ट को दोस्तों उत्तराखंड का नया स्वास्थ्य महानिदेशक बनाया गया है। पांचवा प्रश्न है कि सर्वाधिक पक्षियों की प्रजातियों के मामले में देश में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? सही आंसर है ऑप्शन ए पहला। दोस्तों उत्तराखंड में सर्वाधिक पक्षियों की प्रजातियां निवास करती हैं। ठीक है, याद रखिएगा देश में उत्तराखंड का पहला स्थान है जहां पर सर्वाधिक प्रजाति पक्षियों की प्रजातियां निवास करती हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कुमाऊं रेजिमेंट के द्वारा सुंदर डूंगा घाटी बागेश्वर स्थित किस पर्वत चोटी को फतेह किया है? सही आंसर है option A mount Durga Kot चोटी। माउंट दुर्गा कोट चोटी जो कि दोस्तों सुंदर डूंगा घाटी बागेश्वर में स्थित है, इस चोटी को दोस्तों कुमाऊं रेजिमेंट के द्वारा फतेह किया गया है। ये भी दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगला प्रश्न है कि राज्य में जोड़ मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन बी रीठा मीठा साहिब। रीठा मीठा साहिब में दोस्तों जोड़ मेले का आयोजन किया जाता है। इसका आयोजन प्रत्येक वर्ष चौदह मई को किया जाता है। और फ्रेंड्स रीठा मीठा साहिब चंपावत में स्थित है। अगला प्रश्न है कि राज्य के किस धाम को न्यूयॉर्क की तर्ज पर हॉट सिटी बनाए जाने की घोषणा की गई है? सही आंसर है ऑप्शन डी केदारनाथ। तो केदारनाथ धाम को दोस्तों न्यूयॉर्क की तर्ज पर हॉट सिटी बनाया जाएगा। नवा प्रश्न है कि मिस एशिया व मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? सही आंसर है ऑप्शन बी निधि बिष्ट, जो कि दोस्तों देहरादून की रहने वाली हैं। इनके द्वारा मिस एशिया व मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2022 का प्रतिनिधित्व किया गया। अगला प्रश्न है कि कुमाऊं के पहले प्रीपेड टैक्सी बूथ की शुरुआत कहां से की गई है? सही आंसर रहेगा option D Kathgodam railway station से। काठगोदाम रेलवे स्टेशन से कुमाऊं के पहले प्रीपेड टैक्सी बूथ की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा किस जिले में विश्व भारती विश्वविद्यालय के कैंपस को गीतांजलि कैंपस बनाए जाने की घोषणा की गई है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी नैनीताल। तो नैनीताल में स्थित है विश्व भारती विश्वविद्यालय कैंपस। इसका नाम दोस्तों गीतांजलि कैंपस किया जाएगा। उत्तराखंड के किस व्यक्ति को स्वच्छ भारत मिशन के तहत राष्ट्रीय सेवा पदक प्रदान किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए युगल किशोर जोशी को। युगल किशोर जोशी को दोस्तों राष्ट्रीय सेवा पदक प्रदान किया गया। चौदहवां प्रश्न है, बारह दिवसीय श्री गोलजू संदेश यात्रा का आयोजन कहाँ से प्रारंभ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन ए पिथौरागढ़ से। फ्रेंड्स गोलजू संदेश यात्रा का आयोजन 24 अप्रैल से 5 मई तक बोना गांव पिथौरागढ़ से नैनीताल के घोड़ाखाल मंदिर तक किया गया। तो याद रखिएगा यह यात्रा दोस्तों बोना गांव पिथौरागढ़ से शुरू हुई थी और इसका अंत दोस्तों नैनीताल के घोड़ाखाल मंदिर में हुआ था। अगला प्रश्न है कि हाल ही में राज्यसभा सांसद अजय टम्टा का कार्यकाल पूर्ण हो गया, उनका स्थान किसने लिया है? तो फ्रेंड्स इनका स्थान कल्पना सैनी ने लिया है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। और फ्रेंड्स कल्पना सैनी कल्पना सैनी राज्य की दूसरी महिला राज्यसभा सांसद बनाई गई हैं, जबकि फ्रेंड्स पहली महिला राज्यसभा सांसद जो बनी थी तो वह मनोरमा शर्मा डोबरियाल बनी थी। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण पंद्रह प्रश्न। ठीक है, सभी प्रश्न दोस्तों सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट प्रश्न थे जो आपके एग्जाम में सीधे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, देखिए कल का सवाल था हमारा कि चोपता बुग्याल किस जनपद में स्थित है? तो दोस्तों चोपता बुग्याल रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। और फ्रेंड्स आज का सवाल है कि राज्य में सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जनपद कौन सा है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। ठीक है, और फ्रेंड्स कल के सवाल का भी जवाब बहुत लोगों ने दिया था कमेंट में, तो आज के भी इस सवाल का आप जवाब जरूर दीजिएगा। ठीक है, कि राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद कौन सा है। ठीक है, और कमेंट करके बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। उम्मीद करता हूं आज की क्लास आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक करिएगा, ठीक है, और एक कमेंट ज़रूर करिएगा। ठीक है, आप अपना कमेंट में सजेशन भी दे सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।